हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस न्यू में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। हम बात करेंगे NIOS DELED को लेकर बड़ी अपडेट क्या है। जैसे कि आपको बता दें, NIOS DELED में सरकार का क्या रुख है, पर विद्यार्थियों के साथ धोखा ऐसा क्यों किया जा रहा है, जस्टिस FOR NIOS DELED। विद्यार्थियों ने इस चीज़ को बड़ा लेके बहुत तरीके से पोस्टर बैनर किया है, क्योंकि आप देख रहे हो लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा के चुनाव में विद्यार्थियों ने भी थोड़ा सा अपनी अगर ज़्यादा इस तरह मुहिम दिखाएँ तो हो सकता है कुछ उनके पक्ष में न्याय मिले। क्योंकि आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट से न्याय मिलना बहुत आसान नहीं है और ना हाई कोर्ट से, क्योंकि अब मिलेगा कहीं ना कहीं तो सरकार से। आप देख सकते हैं इन्होंने क्या लिखा है, न्यूज़ 18 बिहार में आज बिहार बीपीएससी टीआरई 2 सफल होने के बाद भी बेरोजगार बैठा हूँ। मैं कैसे कहूँ कहूँ कि मैं मोदी का परिवार हूँ। मैं तो NIOS से डीएलएड करके करने वाला धोखा खाया उम्मीदवार हूँ। कहने का मतलब उन्होंने कहा कि मैंने जो NIOS से डीएलएड किया वो धोखा किया, क्योंकि भाई मैंने तो सारे एग्ज़ाम पास कर लिए लेकिन फिर भी हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ है। देखिए, और उन्होंने एक चीज़ क्या, विश्वनाथ जी ने क्या कहा इस चीज़ को लेके, जब आपने गांधी जी के तीन बंदर वाली कहानी सुनी होगी कि सरकार देख भी रही है, सुन भी रही है और चुप भी है। कहने का मतलब सरकार ने इस पर बिल्कुल चुप्पी साध रखी है, ना वो सुनना चाहती है ना कुछ बोलना चाहती, जबकि कोर्स उसने कराया। आपने देखा होगा कि सारी चीज़ें उन्होंने कराई, प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ सारी चीज़ें करके उनके मंत्री, उनके नेता, उनके सब कुछ, एनसीटी, एमएचआरडी सब ने। लेकिन अब जब आ गया है उनके फ्यूचर का सवाल तो उनके साथ अन्याय धोखा किया जा रहा है। तो इसके लिए कहीं ना कहीं विद्यार्थियों को अब एकजुटता दिखानी पड़ेगी और गजट की मांग करनी पड़ेगी। और इस समय देखिए आचार संहिता लग गई, इसलिए अब ज़्यादा तो कुछ कर भी नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ आप अपनी हक के लिए लड़ सकते हैं, कम से कम ट्विटर कैंपेन चला सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन देखना बात यह है कि अगर इस तरह रहा तो सरकार तो बिल्कुल चुप्पी साधी रहेगी, कोई मंत्री कोई नेता कुछ नहीं बोलना चाहता। इसीलिए आपको अपने हक की बात करनी है कि भाई न्याय नहीं तो वोट नहीं, क्योंकि आपको 14 लाख विद्यार्थियों को अपनी ताकत दिखानी है। विद्यार्थी इस चीज़ को कहते ज़रूर हैं, लिखते ज़रूर हैं, लेकिन उनके साथ कुछ होना है। सुप्रीम कोर्ट चाहता ही नहीं है सुनना, क्योंकि देखिए आप देखिए बीएड के केस में देखिए कहीं ना कहीं बीएड का पहले ही मैटर था, लेकिन जैसे चुनाव के पास आने लगा सरकार भी उनकी तरफ रुख ले रही, कहीं ना कहीं उनको ब्रिज कोर्स कराने की बात करी। तो क्या जब बीएड वालों को शामिल किया जा सकता है तो NIOS DELED को नहीं शामिल किया जा सकता? उनका भी रुख होना चाहिए कि उनका भाई ठीक है, आप एटीन मंथ का कोर्स करा के इनकी बात कर रहे हैं तो आप एटीन मंथ के कोर्स को छः महीने का ब्रिज कोर्स कराइए, उनको भी वैलिड कराइए। लेकिन ये नहीं है, एटीन मंथ का कोर्स नहीं है, रेगुलर दो दो साल का ही कोर्स है। अगर देखा जाए तो बहुत सारी यूनिवर्सिटियां हैं, जैसे पीएचडी देखिए तो पीएचडी दो साल का ही कोर्स होता है, लेकिन उसको पाँच साल कराया जाता है। लेकिन हम उसको पाँच साल का नहीं कह सकते हैं, क्योंकि अब उस कोर्स कितने दिन में कराया गया मायने नहीं रखता, लेकिन अगर उसने नोटिफिकेशन में दो साल का है तो दो साल का ही रहेगा। आप देख सकते हैं P hashtag P M Modi, hashtag education of India, hashtag प्रधान Draupadi Murmu ji, hash tag N C T Delhi, hash tag मतलब अमित शाह जी, तो सभी को लेके इन्होंने ट्वीट किया है। तो कहने का मतलब विद्यार्थियों का थोड़ा सा रुख अगर ज़्यादा इस तरफ बढ़ता है तो आपको न्याय मिलने की संभावना दिख सकती है। और इसमें चुनाव का माहौल है, इसीलिए उम्मीदें भी थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट से निराशा ही हाथ लग रही है। सुप्रीम कोर्ट न इस केस को सुनना चाहता है, न इसमें आगे कुछ होने वाला है, क्योंकि वो आप अपने ज, अपने ही जज, जजमेंट को वैलिड करेगा। तो खबर यही थी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती पल पल के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथी, नमस्कार, सभी दिन शुभ हो। और उम्मीद करते हैं कि इस मुहिम में ज़्यादा से ज़्यादा लोग बढ़ के, देखिए सरकार भी चाहती है कि विद्यार्थी अपनी संख्या दिखाएं। अगर संख्या ज़्यादा होगी तब सरकार इस पर विचार करेगी, क्योंकि अब कहीं मीटिंग होती, कहीं आंदोलन होता।